सर्दियों की हरी पत्तेदार सब्जियां देखने में जितनी बढ़िया लगती हैं, खाने में उतनी ही ज़्यादा हेल्दी होती हैं, लेकिन इनको बच्चों को खिलाना बहुत मुश्किल सा काम हो जाता है। तो आज हम बनाएंगे ऐसा चटपटा नाश्ता जिसे बच्चे भी बड़े शौक से खा लेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर 100 ग्राम मेथी के पत्ते ले लिए हैं और इन्हें हमने अच्छे से धो लिया है, इनके डंठल हटा दिए हैं और अब इसे बिल्कुल बारीक काट लेंगे। अगर कप से नापेंगे तो ये 2 कप मेथी है। अब मैंने यहाँ पर परात में 2 कप गेहूं का आटा ले लिया है। इसके साथ ही इसमें 2 चम्मच बेसन डाल देंगे बढ़िया से सौंधेपन के लिए। साथ ही 1 इंच अदरक को कद्दूकस करके डाल देंगे और 2 छोटी चम्मच या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दीजिए। 1 छोटी चम्मच deggi mirch powder डालेंगे बढ़िया से कलर के लिए और 1 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। 1 छोटी चम्मच garam masala डालेंगे, साथ ही 2 पिंच हींग डाल देंगे बढ़िया से डाइजेशन के लिए। आधे छोटी चम्मच अजवाइन लिया है, इसे हाथ में इस तरीके से मसल कर डालेंगे ताकि इसका फ्लेवर अच्छे से निकल कर आएगा। अब मैंने इसमें डाली है हरी मिर्च, ये बहुत ज़्यादा तीखी नहीं है तो इसे मैंने थोड़ी सी ज़्यादा डाल दी है। अगर आपके पास तीखी वाली है तो थोड़ी कम डालना। इसके साथ ही इसमें 1 चम्मच poppy seeds यानी कि खसखस के दाने डाल देंगे। आप चाहें तो इसकी जगह पर सफ़ेद तिल भी डाल सकते हैं। और इसमें डाल देंगे 2 चम्मच तेल यानी कि मोयन के लिए। ये नाश्ता ठंडा होने के बाद भी बहुत नरम और मुलायम रहता है और चाहें तो आप इसे चाय के साथ भी खा सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे 1/4 कप हरा धनिया। अब इसमें हम डाल देंगे 2 उबले हुए आलू जिसे हमने उबाल कर और अच्छे से मैश कर लिया है। अब इसमें 2 कप ये मेथी डाल देंगे जिसे हमने बिल्कुल बारीक काट लिया है। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें से आलू को स्किप कर सकते हैं, लेकिन आलू और आगे जो हम दही डालेंगे उसकी वजह से इस नाश्ते में मेथी का जो टेस्ट है, जो मेथी का हल्का सा कड़वापन होता है, वो हल्का सा कहीं दब जाता है, जिसकी वजह से बच्चे भी इसे बड़े शौक से खा लेते हैं। अब इसमें हम दही डाल देंगे। यहाँ पर मैंने आधा कप दही लिया है। अब इसे थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएंगे और इसे साथ-साथ मिक्स करते जाएंगे। अगर मेथी के पत्तों में पानी ज़्यादा है तो हो सकता है आपको पानी की ज़रूरत ही ना पड़े, लेकिन मुझे यहाँ पर थोड़े से पानी की ज़रूरत पड़ रही है तो मैंने यहाँ पर 1/4 कप हल्का गुनगुना पानी लिया है। इसमें थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसका नॉर्मल आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर आपको बिल्कुल नॉर्मल आटा लगाना है, जैसे कि हम रोटी के लिए लगाते हैं ना, बिल्कुल ऐसे ही आटा। और ये देखिए हमारा आटा लग करके तैयार है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा घी या ऑयल लगा दीजिए और इसे इस तरीके से फैला देंगे ताकि ऊपर से ड्राई नहीं होगा। और अब इसे ढक करके 10 मिनट के लिए रख देंगे ताकि आटा अच्छे से सेट हो जाएगा। और 10 मिनट बाद हम इसको फिर से चेक कर लेते हैं। यहाँ पर आटा अच्छे से सेट हो गया है, लेकिन एक बार हम इसे फिर से मल लेंगे। अब हम इसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इसकी लोई बना लेंगे। यहाँ पर मैं एक साथ सारी लोई बना करके तैयार कर लूँगी ताकि ये नाश्ता जल्दी से बनकर तैयार हो जाएगा।
ये देखिए, हमने यहाँ पर सारी लोई बना करके तैयार कर ली है। अब इसमें से एक लोई लेंगे और इसे सूखे आटे से कोट करेंगे और इसे बेल लेंगे। इसकी मोटाई आप अपनी पसंद से रख सकते हैं, चाहे तो थोड़ा सा मोटा या फिर एकदम पतला। मैं इस तरीके से इसकी नॉर्मल मोटाई रख रही हूँ। ये देखिए। और अब हमने यहाँ पर तवा पहले ही गर्म कर लिया है, इसके ऊपर हल्का सा घी लगा देंगे और अब इसके ऊपर ये परांठा डाल देंगे। आप चाहें तो इन परांठे को ऑयल में भी सेक सकते हैं, पर सर्दियों में घी थोड़ा ज़्यादा फ़ायदा करता है, तो इसलिए घी में बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट देगा। और जब ये नीचे से हल्के से सिक गए हैं तो इसे पलट देंगे और दूसरी साइड से भी जब ये हल्के से सिक गए हैं तो हम इसे पलट देंगे। और अब इसके ऊपर थोड़ा सा घी लगा देंगे और इसको दोनों साइड से हल्का हल्का प्रेस करके इस तरीके से सेक लेंगे। आलू और दही की वजह से ये परांठे इतने नरम और मुलायम बनते हैं कि ये ठंडा होने के बाद भी बिल्कुल नरम रहते हैं, यानी कि सूखते नहीं हैं। आप चाहें तो इसे सफ़र में लेके जा सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं या फिर शाम की चाय के साथ भी खा सकते हैं। और ये देखिए, ये परांठा सेक करके तैयार हो गया है और बिल्कुल इसी तरीके से हम सारे परांठे सेक करके तैयार कर लेंगे। और ये देखिए, सारे परांठे हमने सेक लिए हैं। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही लाजवाब हैं। इसको मैं सर्व कर रही हूँ मिक्स वेज अचार के साथ। आप चाहें तो इसे रूखा खा सकते हैं चाय के साथ या फिर इस तरीके से अचार या दही के साथ भी खा सकते हैं। और इसके साथ मैं सर्व कर रही हूँ ये वाइट वाला बटर, जिसे मैं इस तरीके से क्यूब्स में काट के रखती हूँ। और लीजिए, अगर मैं आपको हाथ में इस तरीके से दबा के भी दिखा रही हूँ ना, तो देखिए कितने नरम और कितने मुलायम हैं। मतलब टेस्ट तो है ही, साथ ही हेल्थ भी है। सर्दियों में अगर इतनी भरपूर सब्जियां ना खाई तो फिर क्या किया। तो बस आप भी इस तरीके से नाश्ता बनाइए और बताइए कि आपको कैसा लगा। मैं तो इसे एंजॉय कर रही हूँ अपनी फैमिली के साथ। आप भी इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो आपकी अपने चैनल Rita Arora recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप मुझे कहाँ से, कौन से देश से देखते हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इस तरीके से आपसे जुड़ करके मुझे बहुत अच्छा लगता है। अब मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.